वे गौर चंद्राय राधिकाय यस्तदाले कृष्णाय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद भक्ताय नमो नमो सरब्रधमे मध्य गुरुपाद पत्म नितली लाप्र विष्टम विष्णु पादस्टो तरसत स्री श्री स्रीमाद भक्ती स्रीरोप सिध्धान्ति गुस्वामी महराजी के चर्ण कमल में अनन्द कोटी साश्टांग दन्दवत प्रणाम करता हूं तत्पस्चात मध्य सिख्या गुरुपाद पत्म नितली लाप्र विष्टम विष्णु पादस्टो तरसत स्री श्री स्रीमाद भक्ती विधान तस्रीला नारायन गुस्वामी महराजी के चर्ण सरज में स्रध्धा पुस्वांजली अरपन करता हूं उपस्तीत वैसनव ब्रिंद सभी को जथा जोगे प्रणाम करता हूं आज हम लोग स्रबन करेंगे हम लोग गले में ये तुलसी कंठी क्यों पहिनते हैं कुछ कुछ लोगों का कहना है भक्ति करना तो भगवान की भक्ति करना इस अब कंठे में तुलसी कंठी तिला को चोटी इस अब रखने का क्या जरूरत है लेकिन हमारे सास्त्र कहता है जर जरुवरत है, जैसे एक सदवास्त्री है, हमें कैसे पता चलता हैं ये सदवास्त्री, मांग भरती हैं, सिंदुर लगाती हैं, गले में मंगल सुत्र पहेंती हैं, हात में चूड़ी धारन करती हैं, ऐसे कुछ लख्यन हैं, जिसको देख करें हमें पता चलता हैं, ये सदवा ह लेकिन ऐए से कुछ उचिन है जिसको देखकर एंया पता चलता है यह विदवा है। कि उसी तरह हम भी भगवान को भक्ति करते हैं इसमें क्या प्रमान है हम भगवान को भक्ति करते हैं इचले गोग उसका बहूत कुछ प्रमान. थे दिया है जैसे के police है लेकिन उसको dress करें हम पता चल जाता है यह जैसे जब कोई बोकील अपिश में जाता हैं अपना coat,wood, suit पहिन करके जाता है जिसको देख कर गोगन के पता चलता है यह यह बोकील्य है जब यज आधारण का जरूरत है तो अप्राकृत जगत के स्वश्ऺ जरूरत नहीं ज्रूरत है यह सास्त्र में तुलशी कंटि धारण करने का दी बताए charity जो तुलसी धार्ण करते हैं यह मत समझिए यह केवल एक मन का भाव है नहीं हमारे जितने रिश्यमुनियों ने जो जो बात बताया है और सब के सब साइंटिपिकाल कुछ रीजिन है इसलिए प्रस्ण होता है फिर यह तुलसी पहिंदे में क्या साइंटिपिकाल रीजिन है कौन सा कौन सा ब्रिख्यों को हम पुजा करते हैं जैसे तुलसी प्रिख्यों को पुजा करते हैं आरती करते हैं परिक्मा करते हैं उनको प्रणाम करते हैं जैसे पीपल ब्रिख्य है उनको भी करते हैं जैसे नीम का ब्रिख्य है उसको भी पुजा करते हैं इसका पीचे क् कारण क्या बले कारण है यह तो तीनों ब्रिख्या का नाम हमने लिया है यह ब्रिख्या यह दीन में भी अक्सिजन चोड़ता है और यह रात को भी अक्सिजन चोड़ता है लेकिन और जितने सारे ब्रिख्या है यह क्या करते हैं दीन में कार्बन डायक्साइड लेते हैं और ले रात को इतने सारे परिख्य के एंगण कषया और इसा प्राइब आक्साइड ये छोड़ते ही इसलिए हमारी हिंदू नात्रधर्म रखते हैं के बाधना साइन से घर को सामरें ये देन्स वज्यार रखते हैंन। ये अक्सिजेन हर समय दी निराथ हर समय ये अक्सिजेन छोड़ती रहती है और विशेस करके सास्तर में बताई व्रिंदा आई तुलसी देब्वधई प्रियाई के सबस्चा क्रिष्ण भक्ति प्रदेवी शत्य बत्य नमोनम ये तुलसी का प्रणाम न्त्र है तुलसी बिर्क्ति दने वाले हैं इसलिए हम लोग गले में जो तुलसी धर्णा करते हैं इसका कारण हैं जैसे भगवान को हम जो कुछ भोग लगाने पर भी चापान भोग चात्रिस बेंजन लेकिन बिना तुलसी प्रभु एक नहीमानी बगर तुलस के प्रफु एक बस्तु भी स्युकार नहीं करते हैं उसी तरह हमारा यह जो सरीर है गो स्वामी तुलस जास्ति कहते हैं खिती जलपा बाक गागा ना समीरा पांचार चिता यहा आधा मा सरीरा हमारे सरीर पांच चीज को दरा बना हुआ होता है इसलिए जो पांच चीज से बनी हुई है यह अपवित्र है अधम सरीरा है इसलिए यह सरीर भगवत से वाक लाइक नहीं जैसे साधारन डाल भात रोटी सबजी में तुलसी दल देने पर भगवान उसको सिवकार कर लेते हैं वो प्रसाद हो जाता है ठीक उसी तरह जब हम गले में तुलसी कंटी धारन करते हैं इस शरीर ठाकुरुजी का अर्पीत हो जाता है यह भगवान का बन जाता है भगवान हमें सिवकार कर लेते हैं इसलिए जो तुलसी कटी आठ तरह से जीव का कल्यान करती हैं तुलस को धरसन मातरे से ही जीववित्र हो जाता है क्योंकि तुलसी भगवान की सकती क्रिष्ण की प्रिया और उसमें बहुत सारे मेडिसीन अब लोगों को पता होगा भी जो करुणा आया है अब डेक्टर लोग क्या कहते हैं अगर सरी का हुमेनिटी को बढ़ाना चाहते हो तुलसी पता खाओ तुलसी दल को सेबन करो अग तुलसी का जूस मिलता है पेड़ साब करने के लिए रोग दूर करने के लिए इसलिए यह द्रिष्ट राक्यवल तुलसी की दर्सन मातरे से ही भगवान जब इस जगत से गए अपना स्वरुपुः चारी स्थान पर रख करके जाते हैं यह कहां कहां अपना कि गंगा में तुलसी में भक्तों में और बघुदमत वपागव बत ग्रंत में लिए दुलसी में भगवान का निबास है इसलिए हमेरे सनातन धर्म में सबके सब घर को सामने तुलसी पर रखते कारण किया जब हम घर से निकल करके जाते हैं अगर तुलसी को दर्शन करके प्रणाम करके जाओ। अब जिस काम के लिए जाते हैं यह जरूर आपका बन जाएगा। बहुत द्रिश्टा स्पिर्ष्वा तुलशिक जब हम सपश करते हैं पर्स मात्रे से यह सरीर पबितर हो जाता है। इसलिए हम गले में ये तुलोस्ती कंटी जो धारन करते हैं, ये सरीर को सपर्स करता है, इसने पुराना में बताया, जो बेक्ती गले में तुलोस्ती कंटी धारन करते हुए, सनान करते हैं, इसका सारे पाणी सारा सरीर में जाती हैं, सरीर में पाणी जाने पर प्रिथी में ज कितने सारे तिरत है कितना तिरत है बहुत सारी बिमारी अपनियाब सही हो जाते हैं इसे द्रिष्टा स्फिर्षा तथा ध्याता जब तुलसी का हम ध्यान करते हैं इसको द्वारा भी कल्यान होता हैं नमिता जब तुलसी का हम प्रनाम करते हैं हमारे कल्यान होता हैं मैं पर едबाले लुद्व करते हैं जो बिक्तिति लुद्व करते हैं उसलिए इसलिये लुद्व करते हैं 78 तरह चीवड कल्यान करती हैं यह तुलसी पुराण में बहुत सारे स्लोकं को दिया है यह तुलसी कैसे-कैसे का कल्यान करता है तुलसी दलजा माला कंठस्ता बहते तुझा ददाती कीमपुन्ना विष्नों से विनाप करते हैं करते हैं जितने हमारे पाब है यह सारे पाब को यह दूर कर देता है इसलिए दूसरा पुरान में बताया तत पर जे किया जो बेगती तुलसी काठ से अगले में माला को धार्न करते हैं कद जीवन में उसको किसी तरह का प्राय। प्रायस्चिति करने का कोई जरूरत नहीं तुलसी काठ मालास्तू प्रेथर आजस्च दूत का दृष्ट्वानस्चंति दुरेन बात दूतम जथानल यह जब महराज अपना दूतों को कहते हैं जो बेक्ति भगवान की भक्ति करते हैं उनको मतलाया करो तब जम दूत प्रश आप कुछ लखन बता दू उसम में जब महराज इस लोक कहते हैं ललाटे तिलकम नास्ति कंठे नास्ति तरिकंठी का हरिदय नास्ति गोबिंद सनर ब्रह्मराख्यस कधे जम दूतों जो भगवान की भक्ति करते हैं उनके सरी में तीन लखन दिखाई पड़ेगा वो तीन खाण किया बले ललाटे तिलकम दालेखं द्हां लग दालेखं की होंगे विल गले में तुलसी के कंठी दारने किया होंगे यह इसको अगर देखोगे उनको दूर सही प्रनाम कर लेना खवर दार उनको पास में को नहींत तुमको मार काना पड़ेगा अगर कोई गले में तुलसी कंठी धारन करते हैं करते हैं दूस शपन जो हम लोग कभी-कभी बुरे-बुरे सपन दर्शन करते हैं कभी-कभी वो बुरे सपन नहीं होगा और चारे पापों से हम मुक्त हो जाएंगे इसलिए श्री हनुमनतलाल जी जिस समय लंका में माता सिता को ढूणने के लिए पहुँचे वो ढूण रहे थे कहां पर माता सिता जी कहां पर माता सिता जी लेकिन अठा देखा एक तुलसी बाग उन्हें ने देखा अलाहितो किसी भक्तों का घर पता चल रहा हैं क्योंकि ये तुलो से ब्रिख्य तो किसी भक्तों के घर में होता है और लंका में ये कौन है जो भगवान की भक्ति करने वाले हनुमान जी के बोले ये तुलो से ब्रिख्य देखर के लंका में उतरे फिर और क्या देखा घर को सामने लिखा हुआ स्री राम ये तुमेरे अगर हमारी घर में तुलसी ब्रिख्य होईगा तो जरूर सी हनुमत लाल जी जरूर हमारे घर में उतर करके आएंगे और एक पुराण में बताए बले महा प्रसाद जननी अखंडम सवभाग्य बर्धनी आधी ब्यादि हरे नित्यम तुलसी त्वाम नमा तुते तातपर्ज क्या है करते हैं जब भगवान को कोई चीज भोग लगाते हैं जब उसमें के बलत तुलसी पता देने पर ठागुर जिसको ग्रहन कर लेते हैं इसलिए यहां बताया महा प्रसाद जननी मतलब जब तक हम तुलसी पता नहीं देंगे तब तक ठागुर जी तुलसी तुलसी देते ही वो भगवान को अर्पित हो जाता है अखंड सौभाग बर्धनी गले में जो तुलसी कंडिधान करते हैं भगवान उनको प्रियतम बन जाता है ठागुर जी उनको क्रान कर लेते हैं वो अखंड सौभाग बर्धनी उसका सौभाग कभी लुटेग नहीं चिरकाल सवभाग्य बन करके और रहेगी वल आधी ब्याधी जितने तरह का रोग जितने तरह का सोग जितने तरह का बीमारी हरे नित्यम तुलसित्वाम नमस्तुते इसलिए तुलसिको प्रणाम करने से तुलसिक गले में धारना करने से सारे बीमारी दूर हो जाएगा इसलिए और एक बहुत अच्छी बात कहते हैं जिस समय जमदूतों ने पुछा जम महराज को कौन भजन करता नहीं करता हमें कहीं से पता चलेगा तो उन्हेंने एक सुन्दर बात बताए देखो दो तरह के कुते होते हैं करते हैं एक पालतु कुता और एक फालतु कुता है लेकिन जो पालतु कुते हैं कहीं से पता चलता हैं पालतु कुता वल्यों उसको गले में पट्टा बंधा हुआ दिखता हैं देखने से पता चलता हैं इसी घेसी घर के कुते लेकिन जो बिना पटे के जो रोड और में घुमते हैं कदि ये फालतु कुते हैं लेकिन पालतु कोई मारते नहीं और फालतु कोई छोडते नहीं इसलिए आप देखिएगा अगर सहर में ज़्यादा कुते होगे लेकिन कैसे पता चलता है ये पालतु और फालतु कते हैं जिसको गले में पटा नहीं होता उनको सो पकड़ पकड़ ले जाते हैं लेकिन जब देखते हैं गले में उसकी पटा लगा हुआ पता चल जाते हैं ये किसी घर की पालतु कुता है उसको कोई इस परसन नहीं करते हैं इसलिए कवीरा बड़ी सुंदर एक दोहा में उन्हें यह चीज को अभिवक्ति किया है कवीरा कुता राम का मतिया मेरा राम गले राम की साः करी जित्ते खिंचे ती ती जाए इसलिए कवीरा कहे रहे हैं के दो भाया हम किसकी कुते हैं पिछले हम राम की कुते हैं कले गले राम की साकरी गले में हमारा जो जंजरी लगा हुआ किस चीज की भगवान की भक्त का ये गले में जो कंटी हम भगवान की जो भक्त इसका ये पहिचान है बले मन कुता दर दर फिरे तर तर तुरु तुरु होए जब एक ही दर का होई रहे ना तुरु करे ना कोई बड़े सुन्दर उदारन दिये कविरा अपना मैन को ही ये बता रहे ही मन कुता दर दर फिरे तर तर तुरु तुरु होये जब एक ही दर का होई रहे ना तुर तुरु करेना कोल अगर हम भगवान की भक्ती जब तक नहीं करें गल्य में तुलुसी कंडित धारन नहीं करेंगे तब तक हम लोग सब लोग हमें भगाते रहेंगे लेकिन जब हम गल्य में तुलोसी कंटी धारने कर लेंगे अतला भगवान का राम का भक्त बन उन जाएंगे ना तुरु तुरु करे ना कोई फर हमें कोई दूर दूर नहीं भगाएंगे इसले गल्य में तुलोसी कंटी धारने करने से जब महराज सोयम कहत हैं समझ लेना ये भगवान का भक्त है इनको कभी मेरे दरबार मिलें जाना इसलिए आप लोगों जरूर ये तुलोशी कंटी पहिनों लेकिन तुलोशी कंटी पहिनने का कि नियम भी है सद्गूरु से ग्रान करने चाहिए किसी सादू से और ऐसे नहीं हमने अपनी आप धार और एक नियम है इसको धारन करने के लिए भागवत में बत्राइब करने चाहिए तब ही यह तुलोशी कंटी धारन करने चाहिए कहते चार घस्तु हमें कली का निवास है बले कहां कहां पर दूत्म पानम स्त्रियम सोना जथा अध्रम चतुरविदा इसको हमें चोनना मतलब होता है जुआ नहीं ख़लने चाहिए पानम पानम मतलब जितने तरका नसली बस्तु है पान बेड़ सिगर्ट अपिमिगांजा भांग सराप इसको छोनना पड़ेगा तिसरा नमबर स्त्रियम स्त्रियम मतलब अबय धरूप में जो स्त्रि संग है संसार करो पत्नी को पर कली का निवास और जो चौथा चीज यह जीव इंसा मांक्स मचली अंडा पियाज लसुन इस सब छोड़ करके गले में तुलो सिकनी धार में करेंगे तो करिए जल्दी जल्दी हमें असर करेगा और इसका फ्ल है एक दिनी हम भगवत चरणों को प्राप्त करेंगे वह स जे कुछ करेंगे जल्दी ऑगवत चार बाहा ओवत प्राप।